हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rk Technology में। और आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं cisco webex meeting जो ऐप है उसमें आप अपना Account कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो दोस्तों वीडियो का स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या हो करना होगा, Webex meeting app को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना होगा। और यदि आपने इंस्टॉल नहीं किया है तो आप प्ले स्टोर से जाकर इंस्टॉल कर सकते हैं, या उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, वहाँ से भी आप इसको कर सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं हमारा Webex meeting app जो है इंस्टॉल्ड है, तो यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। सिंपली ओपन करने के बाद से आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिख जाएगा। इसमें अब आपको नया Account बनाना है तो आपको क्या करना होगा, नीचे आपको देख रहा होगा यहाँ पे don't have an account, तो यहाँ पर साइन अप का ऑप्शन दिख रहा होता है, तो आपको सिंपली साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप जैसे करेंगे दोस्तों ये आपको नए पेज पे ले जाएगा और उसमें आपको एक ईमेल आईडी डालना है, और ईमेल आईडी का डालने के बाद से आपको नया Account आपको बनाना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा आ चुका है। अब यहाँ पे अपना ईमेल आईडी हम डाल लेते हैं। ईमेल आईडी डालने के बाद से दोस्तों हमने अपना ईमेल आईडी डाल लिया है। ईमेल आईडी डालने के बाद से आपको सिंपली नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट जैसे क्लिक करेंगे ये थोड़ा लोड लेगा, उसके बाद से नए पेज पे यानी सेकंड स्टेप पे जाएगा। इसमें थ्री स्टेप दिए हुए हैं दोस्तों, उसके बाद से आपका हो जाएगा सब। तो देख सकते हैं यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड मांग रहा है, जो हमारे मोबाइल फ़ोन या यानी ईमेल आईडी जो हम डाले हुए हैं उस पे आएगा। तो हम अब सिंपली वेरिफिकेशन कोड को यहाँ डाल लेते हैं। तो दोस्तों हम वेरिफिकेशन कोड के लिए सिंपली चलते हैं अपने ईमेल आईडी पे। ईमेल आईडी पे यहाँ देख सकते हैं हमारा वेरिफिकेशन कोड आ गया है। यहाँ पे हम ओपन करते हैं इसको, देख सकते हैं यहाँ पे एटीन एटीन सेवेंटी नाइन आ चुका है। इसको हम सिंपली यहाँ पे फिल कर लेते हैं। यहाँ देख सकते हैं ये लोड फिर से ले रहा है, तो देख सकते हैं आ गया। अब यहाँ पे हम सिंपली अपना जो वेरिफिकेशन कोड हमने देखा था उसको यहाँ इंटर कर लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ हो गया इंटर। अब ये उसको प्रोसेसिंग कर रहा है। इस अनुसार देख सकते हैं यहाँ पे हो गया। अब अपना सिंपली यहाँ पे हमको नाम डालना होगा, कंट्री डालना होगा, उसके बाद से लास्ट नेम डालना होगा, हम मोबाइल नंबर डालना चाहते हैं डाल सकते हैं, और क्रिएट पासवर्ड करना होगा। तो हम इस स्टेप को कर लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे हमने अपना फर्स्ट नाम का लेटर जो है वो डाल दिया, उसके बाद लास्ट नेम डाल दिया, उसके बाद से मोबाइल नंबर यदि आपको डालना है डाल लीजिएगा। उसके बाद पासवर्ड हमने क्रिएट कर लिया है। पासवर्ड क्रिएट करने में देख सकते हैं कुछ रिक्वायरमेंट्स होती है जिसको आपको फुलफिल करना होता है, जिसमें एटलीस्ट वन नंबर होना चाहिए, वन अपर केस लेटर होना चाहिए यानी कैपिटल लेटर में, और लोअर कैपिटल लेटर में एक वर्ड होना चाहिए। उसके बाद से एक स्पेशल कैरेक्टर जिसको कहते हैं एट द रेट, हैश या परसेंटेज मार्क्स, ये सब देना होता है। मिनिमम आपको एट कैरेक्टर्स देने होते हैं आपके पासवर्ड में। ठीक है दोस्तों, इस तरह आप अपना पासवर्ड बना सकते हैं। इसी अनुसार आप पासवर्ड बनाएं, जैसे हमने बना लिया है सब चीज़। आप सिंपली यहाँ से कंटिन्यू के जो ऑप्शन है उस पर करते हैं। यदि आपको इस पासवर्ड को सेव करना सेव कर सकते हैं, नेवर करना नेवर कर सकते हैं। तो आपका ये प्रोसेसिंग ले रहा है और आपका Account का लास्ट स्टेप था। अब देख सकते हैं आपका Account बन के यहाँ तक रेडी हो गया है। अब ये आपका फुल्ली एक्टिवेट हो गया है। तो इस तरह दोस्तों आप अपना Account cisco webex meeting में आसानी से बना सकते हैं। अब देख सकते हैं यह हमारा प्रोसेसिंग ले रहा है, यहाँ पे हो गया है। तो यहाँ कह रहा है download the app to get the full meeting and meeting experience. तो यहाँ से जो हमने पासवर्ड और ईमेल आईडी डाला है उसके द्वारा हम अपने Webex Meeting जो डाउनलोड किए हुए हैं उसमें जाके लॉगिन कर लेते हैं। तो चलते हैं ऐप में। तो हमको सिंपली साइन इन करना है, तो साइन इन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना फर्स्ट लिए आपको क्या करना है, ईमेल आईडी आपको डालना है। देख सकते हैं यहाँ पे ईमेल आईडी डालना है, यहाँ पे ईमेल आईडी हम अपना डाल लिए हैं। उसके बाद से नेक्स्ट क्लिक करना है। यहाँ पर नेक्स्ट क्लिक करिएगा तो आपको आपका पासवर्ड पूछेगा जो बनाते वक्त आपने डाला था। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है। अब यहाँ पे हम अपना पासवर्ड इंटर कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पासवर्ड इंटर कर लिए हैं, उसके बाद साइन इन करते हैं। देख ले सकते हैं यहाँ पे हम पासवर्ड इंटर करके साइन इन कर रहे हैं तो लिख रहा है you have entered incorrect email address और पासवर्ड, यानी ये साइन इन नहीं हो रहा है। दोस्तों यहाँ से आपका साइन इन कभी नहीं होगा। दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा, क्योंकि अभी प्रॉब्लम चल रहा है इसलिए यहाँ से साइन इन कभी नहीं हो पाएगा, आपका ऐप से नहीं हो रहा है। तो इसको आपको ब्राउज़र से करना होगा। देख सकते हो ऊपर लिखा है having a problem sign in. ठीक है दोस्तों, तो इसमें आपको यहाँ पे क्लिक करना है sign in from your browser, यानी अभी आपको साइन इन अपने ब्राउज़र से ही करना होगा। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक करके आपको ब्राउज़र को अपना सेलेक्ट कर लेना है। अब डायरेक्टली आपको ब्राउज़र जो होगा उसमें ही ओपन हो जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये हम ब्राउज़र में आ चुके हैं। ये डायरेक्टली हमको ऐप से ब्राउज़र में ला दिया है। अब यहाँ पे आपको सेम वैसा ही प्रोसेस है। अब यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है, तो हम पासवर्ड डाल लेते हैं।
तो दोस्तों हमने यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल लिया है। अब सिंपली साइन इन पे हम क्लिक करते हैं। साइन इन पे जैसे क्लिक करते हैं देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है। अब एक क्या हो रहा है, an app would like to access web meeting. क्या आप चाहते हैं कि जो आपका ऐप है वो यहाँ पे जो आप लॉगिन किए हैं उसको एक्सेस करे, तो आप सिंपली यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देना है। अब ये डायरेक्टली आपके जो ऐप है, जो आप ऐप इंस्टॉल किए हुए हैं वहाँ पे आपको ये ले जा रहा है। ठीक है, तो आप ऐप में आ चुके हैं। अब कह रहा है क्या आप इसको फिंगरप्रिंट लगाना चाहते हैं, यदि आप दोबारा साइन इन कर लेते हैं तो, तो आप इसको यस और नो कर सकते हैं अपने अनुसार। तो हम यहाँ पे नो कर देते हैं। तो दोस्तों इसके बाद से आप ज्वाइन मीटिंग कर सकते हैं, यहाँ से स्टार्ट मीटिंग कर सकते हैं या अपना जो भी है क्लासेस यहाँ से कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे हम क्लास ज्वाइन करते हैं और कैसे हम इसमें आप किसी भी मीटिंग को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं या मीटिंग अपना बना सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।